हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए practice set number 17, एक से 16 तक ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखें तो जाके देख सकते हैं। आपको प्लेलिस्ट में एक Bihar daroga mains से एक फोल्डर मिल जाएगा, उसमें एक से सोलह तक के सारे सेट्स अवेलेबल हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा क्या कह रहा है कि नंदा देवी चोटी, तो नंदा देवी चोटी किसका भाग है? नंदा देवी जो चोटी है वो कुमायूं हिमालय का भाग है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नंदा देवी जो चोटी है वो भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी है और ये उत्तरा उत्तराखंड राज्य में पूर्व में गौरी गंगा तथा पश्चिम में ऋषि गंगा घाटियों के बीच स्थित है। नंदा देवी चोटी की कुल ऊंचाई सात हजार आठ सौ सोलह मीटर है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second. Question number second कह रहा है कि चंडीगढ़ किस पहाड़ी के नीचे स्थित है? तो चंडीगढ़ शिवालिक पहाड़ी के नीचे स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। चंडीगढ़ से एक चीज याद रखिएगा, चंडीगढ़ को सिटी ब्यूटीफुल भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? सिटी ब्यूटीफुल कहा जाता है। शिवालिक पहाड़ी की अगर हम बात करते हैं तो शिवालिक हिमालय जो है वो हिमालय की सबसे दक्षिणी श्रेणी है। शिवालिक को हम लोग बा हिमालय के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third. Question number third कह रहा है कि निम्न में से कौन सी नदी हिमालय से नहीं निकलती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नर्मदा नदी जो है वो हिमालय से नहीं निकलती है। नर्मदा की अगर हम बात करते हैं तो नर्मदा विंध्याचल पर्वत श्रेणी के अमरकंटक से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लद्दाख में। और ये याद रखिएगा कि भारत में लगभग 80 परसेंट जो वर्षा होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा ही होती है। ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा लाए गए आर्द्रता का पैंसठ परसेंट भाग अरब सागर से और पैंतीस परसेंट भाग बंगाल की खाड़ी से आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो बांस आसाम सुमेलित है, रोजवुड केरल सही है, चंदन जम्मू कश्मीर सुमेलित नहीं है। चंदन जो होगा, चंदन भारत में सबसे अधिक कर्नाटक में होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कर्नाटक। ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा कि जो ये देवदार है, ठीक है, वो हिमाचल प्रदेश से ही है, और जो देवदार है वो शीतोष्ण कटिबंधीय वन का पेड़ है। ठीक है, अगर हम बात रोजवुड की करते हैं तो रोजवुड उष्णार्द्र सदाबहार वन का वृक्ष है, और अगर हम बात चंदन की करते हैं तो चंदन उष्ण अर्ध उष्ण कटिबंधीय वन का क्षेत्र है, और बांस भी अर्ध उष्ण कटिबंधीय वन का होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है कि 200 सेंटीमीटर की वार्षिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस का तापमान कौन सी फसल के लिए आदर्श जलवायु है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चावल के लिए आदर्श जलवायु है। ठीक है, क्लियर है? चलिए अगर हम बात देखिए चावल की करते हैं तो चावल का भारत में उत्पादन, चावल उत्पादन के मामले में विश्व में भारत का दूसरा स्थान है। ठीक है, कितना है स्थान? दूसरा स्थान है। और अगर हम बात गेहूं की करते हैं तो गेहूं सबसे ज़्यादा भारत में उत्तर प्रदेश में होता है, प्रति हेक्टेयर पंजाब में होगा। तंबाकू की बात करते हैं तो तंबाकू का उत्पादन जनरली भारत में आंध्र प्रदेश, गुजरात, बिहार, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल में होता है। चाय की अगर बात करते हैं तो चाय के उत्पादन में असम का प्रथम स्थान है। और चाय की खेती के लिए एक और क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी, तो चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी लेटेराइट मिट्टी होती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि आइलैंड नेशन सेशल्स में भारत का अगला उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा दलबीर सिंह सुहाग, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, दलबीर सिंह सुहाग से के नाम से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, ये भारतीय सेना के पूर्व प्रमुख भी रह चुके हैं। सेशल्स की अगर हम बात करते हैं तो सेशल्स एक अफ्रीका महादेश का स्थित है जिसकी राजधानी विक्टोरिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि रावी नदी पर जो योजना क्रियान्वित की गई है उसे, तो रावी नदी पर कौन सी योजना है? थीन बांध योजना है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात टिहरी बांध योजना की करते हैं तो टिहरी बांध योजना भागीरथी नदी पर स्थित है, जिससे कौन सा राज्य लाभान्वित होता है? उत्तराखंड लाभान्वित राज्य होता है और यह भारत का सबसे ऊंचा बांध भी है। अगर हम बात पोंग बांध की करते हैं तो पोंग बांध ब्यास, ब्यास नदी पर हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और अगर हम माही बांध की बात करते हैं तो माही बांध माही नदी पर स्थित है, कहाँ? गुजरात राज्य से लाभान्वित राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine कह रहा है कि दिए गए बंदरगाहों में से कौन सा बंदरगाह कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात करता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा न्यू मैंगलोर बंदरगाह, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब देश का सबसे बड़ा बंदरगाह अगर आपसे पूछ लेगा तब हो जाएगा आंसर मुंबई। ठीक है, अब देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह पूछ लेगा तब आपका आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि श्रीहरिकोटा स्थित है, तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। श्रीहरिकोटा में एक सार केंद्र भी बना है जहां से भारत का उपग्रह प्रक्षेपण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस प्रतिवर्ष उनतीस अप्रैल को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात अट्ठाईस अप्रैल की करते हैं तो अट्ठाईस अप्रैल को कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए विश्व दिवस मनाया जाता है। अगर बात सत्ताईस अप्रैल की करते हैं तो सत्ताईस अप्रैल को विश्व ग्राफिक दिवस मनाया जाता है। छब्बीस अप्रैल की बात करते हैं तो छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि भारत की वह महिला खिलाड़ी जिसने पहली बार बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप खिताब जीता है, उसका सही आंसर हो जाएगा option number A PV Sindhu. PV Sindhu पहली बार बैडमिंटन में world championship Rio de Rio de Janeiro के ओलंपिक दो हज़ार सोलह में बैडमिंटन में रजत पदक जीती थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि शक संवत किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो शक संवत कनिष्क के द्वारा प्रारंभ किया गया था, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और कब चलाया गया था? 78 ईस्वी में चलाया गया था, जब वो गद्दी पर बैठा था उस समय, ठीक है। कनिष्क से एक और चीज याद रखिएगा, कनिष्क जो था वो बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कनिष्क कौन से संप्रदाय का अनुयायी था, तो महायान का था। और एक चीज और याद रखिएगा कि जो बौद्ध धर्म की चौथी बौद्ध संगति थी वो कनिष्क के शासनकाल में ही कहाँ हुआ था? कुंडलबन कश्मीर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है मूलतः रामायण किस भाषा में लिखी गई थी? तो रामायण मूलतः जो संस्कृत भाषा में लिखी गई है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और रामायण, रामायण की रचना किसने किया है? महर्षि वाल्मीकि ने। और रामचरितमानस की अगर बात करें तब हो जाएगा गोस्वामी तुलसीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है कि पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Chitra Mudgal जो है वो पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा के लेखक हैं, ठीक है। और इन्हीं पुस्तक के लिए इनको 2019 का साहित्य अकादमी अवार्ड भी, साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला है। ये उपन्यास जो है वो मेनली किन्नर समाज से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteen. Question number sixteen कह रहा है कि संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा हैदराबाद, यानी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगर हम संविधान सभा की बात करते हैं तो टोटल इसमें 389 सदस्य थे, जिसमें तिरानवे सदस्य जो थे वो देसी रियासत से और दो सौ बानवे सदस्य जो थे वो ब्रिटिश प्रांत से थे, ठीक है। संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, जिसमें सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था। और फिर दूसरी बैठक हुई थी 11 दिसंबर 1946 को, जिसमें राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष निर्वाचित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen. Question number seventeen कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की प्रेरणा किस देश के संविधान से लिया गया है? तो नीति निदेशक सिद्धांत कहां से लिया गया है? आयरलैंड से। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और किसमें? भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन के बीच नीति निदेशक तत्व का उल्लेख है। और भाग चार को क्या बोला जाता है? भाग चार को संविधान का सामाजिक आर्थिक दर्शन भी कहा जाता है। आयरलैंड से। और याद रखिएगा कि सब देखिए, भारतीय संविधान में नीति निदेशक तत्व, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में व्यवस्था और राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान तथा समाज सेवा के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों को मनोनीत करना, यह सब कहां से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighteen. Question number eighteen कह रहा है कि संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है, यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस का एक का। देखिए अनुच्छेद उन्नीस के तहत टोटल सात तरह की स्वतंत्रता थी, लेकिन अभी फिलहाल छह तरह की स्वतंत्रता है, क्योंकि उसमें जो एक संपत्ति की स्वतंत्रता थी उसको चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हटा दिया गया था। तो अगर अभी बात करते हैं, मूल संविधान में सात तरह की स्वतंत्रता थी, लेकिन अगर अभी की बात करते हैं तो अभी छह तरह की स्वतंत्रता है, जिसमें क्या है, एक है 19 का ए की अगर बात करते हैं तो है बोलने की स्वतंत्रता, जिसमें प्रेस की स्वतंत्रता बोला गया है। 19 का बी में है शांतिपूर्वक बिना हथियार के एकत्रित होने और सभा करने की स्वतंत्रता। 19 का सी है संघ बनाने की स्वतंत्रता। 19 के डी में है कि देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने और बसने की स्वतंत्रता। और फिर 19 के ई में है कि देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन की स्वतंत्रता। और 19 का एफ में है संपत्ति की स्वतंत्रता, जिसको कि हटा दिया गया चौवालीसवां संविधान संशोधन में। और 19 का जी में है कि कोई भी व्यापार और जीविका कोई भी इंसान चला सकता है, अपनी जीविका चलाने के लिए कोई भी व्यापार कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहां प्रस्तुत किए जाते हैं? तो सर्वप्रथम संसद में प्रस्तुत किए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, संवैधानिक संशोधन विधेयक संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। ठीक है, देखिए संवैधानिक संशोधन संविधान संशोधन विधेयक से एक चीज याद रखिएगा कि संविधान संशोधन विधेयक हो गया, धन विधेयक हो गया, राष्ट्रपति पर महाभियोग हो गया, ये सब के लिए कभी भी संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता है। ठीक है, अब संविधान संशोधन की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 368 में तीन प्रकार से संविधान संशोधन का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन किए जाने पर उस तारीख से कब तक आपातकाल प्रवर्तन में रह सकता है? तो 6 महीने तक रह सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम आपातकाल की बात करते हैं तो भारत में तीन प्रकार के आपातकाल का उल्लेख है। एक है अनुच्छेद 356 राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है, एक हो जाएगा, देखिए तीन है ना, एक अगर राष्ट्रीय आपातकाल हो जाएगा, एक हो जाएगा राष्ट्र में राष्ट्रपति शासन, और एक हो जाएगा एक तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। ठीक है, तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, फिर राज्य में राष्ट्रपति शासन, और एक 360 की अगर हम बात करते हैं तो वो हो जाएगा वित्तीय आपातकाल। क्लियर है। चलिए, वित्तीय आपातकाल अभी एक बार भी नहीं लगा है, राष्ट्रपति शासन लग चुका है, और राष्ट्रीय आपातकाल भी अब तक तीन बार लग चुका है। एक बार उन्नीस सौ बासठ में चाइना से युद्ध पर, फिर एक बार उन्नीस सौ इकहत्तर में, और फिर एक बार उन्नीस सौ पचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि निम्न में से किस विधेयक पर विचार विमर्श के लिए राष्ट्रपति ने पहली बार लोकसभा एवं राज्यसभा में संयुक्त बैठक बुलाया था? तो पहली बार बुलाया गया था उन्नीस सौ इकसठ में दहेज निषेध विधेयक पर। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये अनुच्छेद 108 याद रखिएगा, अनुच्छेद 108 के अधीन ही राष्ट्रपति को संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार है। क्लियर है। चलिए, और संयुक्त बैठक बुलाएगा राष्ट्रपति, लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? स्पीकर करेंगे। लोकसभा अध्यक्ष जो होगा वो उसका अध्यक्षता करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन था? तो कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश है चीन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अगर हम भारत की मुद्रा की बात करते हैं तो वो है रुपया, जो कि दशमलव पद्धति पर आधारित है। और भारत की अगर मुद्रा की बात, रुपी रुपया की बात करते हैं तो एक क्वेश्चन जो बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि एक रुपये के नोट को कौन जारी करता है? तो एक रुपये का नोट वित्त मंत्रालय जारी करता है और उस पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है, और बाद बाकी नोट पर आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयकर राज्य का राज्य सरकार का नहीं है, ये केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है और फिर उसे राज्य सरकार में विभाजित किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है कि अप्रत्यक्ष कर से क्या आशय है। तो अप्रत्यक्ष कर किसको कहते हैं? करदाता और सरकार के बीच कर के संदर्भ में कोई सीमा संबंध ना हो उसको अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अप्रत्यक्ष कर से एक चीज याद रखिएगा कि अप्रत्यक्ष कर को मुद्रास्फीति को बढ़ाने वाला माना जाता है, ठीक है। और अप्रत्यक्ष कर का बोझ सबसे अधिक किस पे पड़ता है? निर्धन वर्ग पर पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि पिंड का भार शून्य नहीं होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पिंड का भार शून्य नहीं होगा किसी घर्षणहीन सतह पर, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर डी जो हो, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा जारी निर्देश के अनुसार किस दस्तावेज को दिखाए बिना गाड़ी का बीमा नवीकरण नहीं होगा। तो जब तक आप गाड़ी का एनवायरमेंटल क्लियरेंस मतलब प्रदूषण स्तर सर्टिफिकेट नहीं दिखाइएगा तब तक आपका गाड़ी का जो इंश्योरेंस होगा वो रिन्यू नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि किसी पदार्थ का वह केंद्र जहां उसका संपूर्ण भार प्रभावी होता है क्या कहलाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुरुत्व केंद्र कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि एक ठोस वस्तु को द्रव में पूर्णतः डुबाया जाता है तो वह भार कम प्रतीत होता है। वस्तु का अर्धबल निम्न में से किस पर निर्भर करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ठोस के घनत्व पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए जब भी कोई ठोस वस्तु को द्रव में डुबाया जाता है तो उसके भार में कुछ कमी प्रतीत होती है। भार में यह आभासी कमी जो होगा वो द्रव द्वारा वस्तु पर ऊपर की ओर लगाए गए बल के कारण होता है और इसी बल को हम लोग क्या कहते हैं, फोर्स ऑफ बॉयंसी या फिर उत्प्लावन बल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि ठंडे प्रदेशों में जहां तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है वहां किसान खेतों को पानी से भर देते हैं अपनी फसल को नुकसान से बचाने के लिए, क्योंकि तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जल की विशिष्ट उष्मा सबसे अधिक होती है और चार डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर जल का आयतन बढ़ जाता है, ठीक है। देखिए जनरली अगर हम किसी द्रव की बात करते हैं तो सामान्यतः किसी द्रव के दी हुई मात्रा के गर्म होने पर उसका घनत्व घटता है और, और उस, क्योंकि उसका आयतन बढ़ जाता है, परंतु जल में एक विशेष गुण है और जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि एक ग्राम ईंधन को जलने से मुक्त ऊष्मा को क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊष्मीय मान कहा जाता है। ठीक है, अगर हम बात ऊष्मा ऊष्माधारिता की करते हैं तो ऊष्माधारिता किसको कहा जाता है? जब किसी वस्तु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे उस वस्तु की ऊष्माधारिता कहा जाता है। अगर हम बात विशिष्ट ऊष्मा की कर लेते हैं तो बराबर परिमाण में किसी पदार्थ में जल की ऊष्माधारिताओं का अनुपात उस पदार्थ का विशिष्ट ऊष्मा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि मोटर वाहन में पीछे का दृश्य दिखाने वाला दर्पण होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तल दर्पण होता है। देखिए एक्चुअली क्या होता है कि उत्तल दर्पण द्वारा काफी बड़े क्षेत्र की वस्तुओं का प्रतिबिंब एक छोटे क्षेत्र में बन जाता है। क्यों? क्योंकि उत्तल दर्पण का जो दृष्टि क्षेत्र होता है, फील्ड व्यू, वो अधिक होता है और इसीलिए ट्रक में या फिर जो भी व्हीकल्स होता है उसके जो साइड मिरर के रूप में होता है, ठीक है, पीछे देखने के लिए, तो उसमें हम लोग उत्तल दर्पण का यूज करते हैं। जनरली जो सड़क में जो परावर्तक लैंप होता है उसमें भी उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि विस्तार क्षेत्र अधिक होने के कारण यह प्रकाश को भी अधिक क्षेत्रों में फैलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है। तो प्रकाश का रंग तरंग दैर्ध्य द्वारा निश्चित किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा, एक रोमर नामक वैज्ञानिक था, आप लोग नाम सुने होंगे। ठीक है, तो सर्वप्रथम रोमर नामक वैज्ञानिक ने ही बृहस्पति ग्रह के उपग्रहों की गति को देखकर प्रकाश का वेग ज्ञात किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे खराब चालक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कार्बन जो है वो विद्युत का सबसे खराब चालक है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि एक शुष्क सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? तो एक शुष्क सेल में रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। शुष्क सेल की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कार्बन का छड़ जो होता है वो एनोड का काम करता है और स्वयं जस्ते का जो बर्तन होता है वो कैथोड का कार्य करता है। इसका जनरली हम लोग प्रयोग टॉर्च, ट्रांजिस्टर, रेडियो, ये सब सारे चीजों में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five, hydrogen bomb किस सिद्धांत पर आधारित है? तो आपको पता ही होगा हाइड्रोजन बम जो है वो नाभिकीय संलयन सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि टेलीविजन सिग्नल एक विशिष्ट दूरी के बाद सामान्यतः टीवी सेट द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण जो है वो है पृथ्वी की वक्रता, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान होते हैं वो उस तत्व का एटम होता है, परमाणु होता है। ठीक है, परमाणु से एक चीज याद रखिएगा, जो जॉन डाल्टन थे उनके अनुसार परमाणु अविभाज्य था, फिर लेकिन आधुनिक आविष्कारों से यह ज्ञात हुआ कि परमाणु भी सूक्ष्म कणों से मिलकर बना है, जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी किसके नियम पर आधारित है? तो ये जो आधुनिक आवर्त सारणी है वो मोस्ले के नियम पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसके अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु सर, परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं। ठीक है, अगर हम बात मेंडलीफ की करते हैं तो मेंडलीफ जब आवर्त सारणी बनाए थे तो इनमें उन्हें नोबेल गैस की जगह नहीं था क्योंकि उस समय अक्रिय गैस का खोज नहीं हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि हाइड्रोजन के रेडियोधर्मी समस्थानिक आइसोटोप को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ट्रिटियम। ठीक है, ट्रिटियम हाइड्रोजन का एक दुर्लभ समस्थानिक है, यह एक बीटा उत्सर्जक है। इसकी परमाणु संख्या कितनी है? एक है। और इसकी अर्धायु की बात करते हैं तो इसकी अर्धायु है ट्वेल्व पॉइंट फोर वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty. Question number forty कह रहा है कि हैबर की प्रक्रिया किसके विनिर्माण में प्रयुक्त होती है? तो हैबर की प्रक्रिया जो होती है वो जनरली अमोनिया के विनिर्माण में प्रयुक्त होती है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, हैबर विधि द्वारा अमोनिया के औद्योगिक पैमाने पर उत्पादन करने में उत्प्रेरक के रूप में प्राय लौह का लौह ऑक्साइड मतलब F E two O three जिसे प्रमोटर के रूप में और एल टू ओ थ्री और के टू ओ मिश्रित रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one. Question number forty one कह रहा है रस्ट यानी जंग की रासायनिक संरचना लगभग है, तो two F E two O three into three H two O, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इससे एक क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा एक बार में पूछा जाता है कि लोहे पर जंग लगने से उसके भार में क्या अंतर आता है? तो लोहे पर जंग लगने से उसका भार जो होता है वो बढ़ जाता है। ठीक है, लोहे पर जंग किसमें? हवा की नमी और ऑक्सीजन के कारण लगता है, और फिर लोहे को हम लोग गैल्वेनाइज करके उससे हम लोग बचा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कह रहा है कि पेंसिल का लेड है, तो पेंसिल का लेड क्या है? ग्रेफाइट है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty three. Question number forty three कह रहा है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो कास्टिक सोडा का अगर रासायनिक सूत्र की हम बात करते हैं तो option number A N O H sodium hydroxide. ठीक है, एन ए सी एल की बात करते हैं तो ये हो जाएगा sodium chloride. N A H C O three की बात करते हैं तो ये हो जाएगा sodium bicarbonate. N A two C O three की बात करते हैं तो ये हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty four. Question number forty four कह रहा है कि चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? तो चूना पत्थर का रासायनिक नाम है कैल्शियम कार्बोनेट। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर चूने का पानी पूछ देगा तब हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty five. Question number forty five कह रहा है कि जीव कोशिका पादप कोशिका से भिन्न होती है क्योंकि उसमें कोशिका भित्ति नहीं होती है, बिल्कुल सही है। हरित लवक नहीं होते, बिल्कुल सही होते हैं। तारक केंद्र होते हैं, बिल्कुल सही है। हीमोग्लोबिन होते हैं, गलत है। तो वन टू थ्री तीनों सही है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि निर्जलीकरण के दौरान शरीर में कौन से पदार्थ का समानता क्षय होता है? तो निर्जलीकरण जो होता है उसमें प्रायः जो होता है वो सोडियम क्लोराइड पदार्थ का क्षय होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जैसे जनरली हैजा जो बीमारी था उसमें क्या होता है, यही तो होता था, डिहाइड्रेशन हो जाता था और शरीर में पानी की कमी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि खाद्य पदार्थ को हम किस इकाई में माप सकते हैं? तो खाद्य पदार्थ को हम लोग कैलोरी इकाई में मापते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जनरली कहने का सिंपल सा मतलब है कि उष्मा की वह मात्रा जो एक ग्राम शुद्ध जल का तापमान एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा दे उसको एक कैलोरी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है? तो गाजर है, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, ठीक है। और गाजर में क्या कैरोटीन पाया जाता है। और विटामिन ए की अगर बात करते हैं तो विटामिन ए से याद रखिएगा इसका रासायनिक नाम है रेटिनॉल, और विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक जलवाहित रोग है? तो जलवाहित रोग कौन है? दस्त रोग जो है वो एक जलवाहित रोग है। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि घटते हुए क्रम में मानव शरीर में विद्यमान प्रमुख तत्व है। तो घटते हुए क्रम में अगर बात कर देंगे तब ऑप्शन नंबर बी होगा हमारा सही आंसर, कैल्शियम, फास्फोरस, गंधक और पोटेशियम। कैल्शियम की बात करते हैं तो ये विटामिन के साथ हड्डियों तथा दांतों को दृढ़ता प्रदान करता है। फास्फोरस जो होता है वो शरीर में तरल पदार्थों के संरचनात्मक संतुलन बनाए रखने में सहायक होता है, और पोटेशियम जो होता है वो कोशिका द्रव में धनायन के रूप में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा किसी एक पौधे का उदाहरण है जो बीज तो लाते हैं पर फल नहीं देते? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीड़ का पेड़ जो होता है वो एक ऐसा वृक्ष है जो बीज तो लाता है पर फल नहीं देता है। और चीड़ के पेड़ से ही एक और चीज याद रखिएगा कि चीड़ के पेड़ से ही तारपीन का तेल निकलता है। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित क्लोरोफिल की भूमिका क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश का अवशोषण। जनरली जो क्लोरोफिल होता है वो क्या करता है, सूर्य से जो लाइट होता है उसको एब्जॉर्ब करता है। तो अब पौधों में जो क्लोरोफिल होता है वो जनरली पत्तियों में पाया जाता है, और इसीलिए पत्तियों को क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक ऑर्गन भी कहा जाता है, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? तो आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक जोसेफ लिस्टर को माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एडवर्ड जेनर से याद रखिएगा कि इन्होंने चेचक की टीका का खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर forty, fifty four. Question number 54 कह रहा है कि प्यूर्टो रिको ट्रेंच किस महासागर के अधिकतम गहराई में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अटलांटिक महासागर, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम प्रशांत महासागर की बात करते हैं तो प्रशांत महासागर से याद रखिएगा मेरियाना गर्त जो कि सबसे गहरा गर्त है, और हिंद महासागर से याद रखिएगा सुंडा गर्त और जावा गर्त, ये दोनों हिंद महासागर का गर्त है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55।
शिमला समझौता भारत पाकिस्तान द्वारा किस वर्ष में हस्ताक्षरित किया गया था? तो शिमला समझौता हुआ था 2 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने शांति नोबेल पुरस्कार कब जीता था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सतहत्तर। उन्नीस सौ सतहत्तर में एमनेस्टी को शांति नोबेल पुरस्कार दिया गया था और ठीक एक साल बाद उन्नीस सौ अठहत्तर में उसको यूएन प्राइज से भी नवाजा गया था। एमनेस्टी इंटरनेशनल की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय लंदन में है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी और ये जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है इसका संबंध मानव अधिकार से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर की राजभाषा या कार्यकाली भाषा कौन सी है? तो उर्दू है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। उर्दू से याद रखिएगा ये बिहार की दूसरी राजभाषा भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, भारत के बीमारू राज्यों में सबसे घना आबादी राज्य कौन है? तो भारत के बीमारू राज्यों में सबसे घना आबादी बिहार राज्य का ही है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बिहार की अगर जनसंख्या घनत्व की बात करें तो ग्यारह सौ छह प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो भारत में सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक में है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोन। सोन जो होता है वो मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिलों में अमरकंटक के पास से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, काकड़ाबाड़ा परियोजना किस नदी घाटी से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ताप्ती नदी। ताप्ती नदी घाटी से काकड़ाबाड़ा परियोजना है कहाँ? गुजरात में। ठीक है, और ये गुजरात में सूरत में होगा, सूरत में है ताप्ती काकड़ाबाड़ा परियोजना। अगर हम नर्मदा नदी घाटी की बात करते हैं तो नर्मदा नदी से याद रखिएगा सरदार सरोवर परियोजना है नर्मदा नदी पर, तुंगभद्रा से याद रखिएगा कि यहाँ तुंगभद्रा परियोजना है, और कृष्णा नदी घाटी से याद रखिएगा कि यहाँ नागार्जुन सागर परियोजना है। ताप्ती नगर से एक और चीज याद रखिएगा, उकाई परियोजना याद रखिएगा, ये भी ताप्ती नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, भारत का विदेश व्यापार सर्वाधिक किसके साथ होता है? तो चीन के साथ होता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, जनरली जब नाथुला दर्रा था, नाथुला दर्रा जो भारत और चीन के बीच है, इसी के खुलने से भारत और चीन के बीच व्यापार में भारी वृद्धि हुई थी। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध बिहार सोशलिस्ट पार्टी से था? तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी का संबंध है जयप्रकाश नारायण से, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि निम्नलिखित में से खिलाफत आंदोलन का परिमाण क्या था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी हुई थी। और गांधी जी इसके बारे में कहे भी क्या थे? गांधी जी ने इसे ही हिंदू मुस्लिम एकता का एक सुनहरा अवसर माना था खिलाफत आंदोलन का। जनरली जो खिलाफत आंदोलन है ये भारत में मुख्यतः मुसलमानों द्वारा चलाया गया आंदोलन था, जो कि ब्रिटिश सरकार द्वारा तुर्की के खलीफा के विरुद्ध किया गया दुर्व्यवहार का परिणाम था।
क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात संयुक्त राष्ट्र की करते हैं तो इसकी स्थापना 1945 में हुआ है। इसके मेंबर कंट्री अभी हैं एक सौ तिरानवे। इसका सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरेस, एंटोनियो गुटेरेस, ठीक है, इसके सेक्रेटरी जनरल है। और इसे याद रखिएगा 24 अक्टूबर को यूएन डे मनाया जाता है। इसके टोटल छह अंग हैं, तो ये सारी चीजें याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि पूर्ण स्वराज संकल्प को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किसने प्रस्तुत किया था? तो ये उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर में ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और उन्होंने प्रस्तुत किया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए पहली बार गिरफ्तार हुए थे? तो सबने अवज्ञा आंदोलन में हुए थे, 1930 की यह बात है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है कि किस सम्राट ने श्रीनगर में स्थित शालीमार बाग लगवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर के द्वारा लगवाया गया था, ठीक है। जहांगीर से एक चीज याद रखिएगा, जहांगीर का जो काल था वो मुगल काल का चित्रकला की दृष्टि से स्वर्ण काल माना जाता था। अगर हम बात अकबर की करते हैं तो अकबर से याद रखिएगा कि अकबर का काल हिंदी साहित्य की दृष्टि से स्वर्ण काल माना जाता था। शाहजहां की बात करते हैं तो शाहजहां का जो काल था वो वास्तुकला की दृष्टि से मुगल काल का स्वर्ण काल माना जाता था, ठीक है। दारा शिकोह की बात करते हैं तो दारा शिकोह जो थे वो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रबल समर्थक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि मुगल चित्रकारी ने किसके शासनकाल में पराकाष्ठा प्राप्त की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर के काल में मुगल कालीन जो चित्रकला था वो स्वर्णकाल उसका था, तो उसी के समय पराकाष्ठा प्राप्त किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अभी हम लोग इसको डिस्कस किए ही हैं कि 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो थी वो 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि सरहुल किनका पर्व है? तो जो सरहुल है वो जनरली उरांव का भी पर्व है और मुंडा का भी पर्व है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा ए और बी दोनों, ठीक है। सरहुल जो त्यौहार है वो जनरली धरती माता को समर्पित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल की सरकार की द्वैध प्रणाली समाप्त की थी? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि बंगाल की सरकार की द्वैध प्रणाली किसने समाप्त की थी। जनरली अगर हम प्रांतों की बात करते हैं तो प्रांतों में द्वैध शासन जो था वो उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के द्वारा लागू किया गया था और फिर 1935 के अधिनियम के द्वारा प्रांतों में समाप्त करके केंद्र में लगा दिया गया था, ठीक है। अगर हम द्वैध शासन प्रणाली की बात करते हैं तो द्वैध शासन प्रणाली के जनक हम लोग किसको मानते हैं? लियोनिस कार्टिस को मानते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि किसकी विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असहयोग आंदोलन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर का निर्माण निम्न में से किसने किया था? तो खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? चंदेल, हाँ चंदेल राजाओं ने किया था। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, खजुराहो कहाँ है? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिला में अवस्थित है। खजुराहो को चंदेल वंश को राजधानी भी बनाया गया था खजुराहो को ही, और खजुराहो के मंदिर के दीवारों पर अश्लील चित्रों का भी चित्रण मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, कौन सी मिट्टी की अधिक जलधारण क्षमता के कारण सिंचाई की आवश्यकता कम हो जाती है? तो काली मिट्टी में इसका सही आंसर होगा, काली मिट्टी में जल धारण क्षमता है वो सबसे ज्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि लाल मिर्च के उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है? तो लाल मिर्च के उत्पादन में आंध्र प्रदेश जो है वह प्रथम राज्य है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात कर्नाटक की करते हैं तो कर्नाटक कॉफी के उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान है, राजस्थान तेलहन के उत्पादन में प्रथम स्थान है, और पंजाब जो है वो प्रति हेक्टेयर गेहूं के उत्पादन में प्रथम है। अगर ऐसे पूछा जाए गेहूं तब हो जाएगा उत्तर प्रदेश, लेकिन प्रति हेक्टेयर पूछ लिया जाए तब हो जाएगा पंजाब। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि इंडिया मीन्स फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया मीन्स फ्रीडम पुस्तक के लेखक है मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री जो थे यही मौलाना अबुल कलाम आजाद, इन्हीं का जन्मदिन था 11 नवंबर को, और इन्हीं के नव जन्म पे राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है फिर 15। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जनरली जो जजों की नियुक्ति होती है वो 9 वर्ष के लिए होती है और हर एक 3 वर्ष पर 5 न्यायाधीश अवकाश प्राप्त होते हैं। ठीक है, यहाँ ये जो जज होंगे 15, ये कोई भी जो 2 जज होगा उसकी संख्या वो एक देश से बिलोंग नहीं करेंगे। ठीक है, जो 2 जज होंगे मतलब एक देश से एक ही जज हो सकता है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1946 में द हेग में हुआ है। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कथकली शास्त्रीय नृत्य किस राज्य में शुरू हुआ था? तो कथकली केरल में, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि युआन किस देश की राष्ट्रीय मुद्रा है? तो युआन चीन की राष्ट्रीय मुद्रा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जापान की मुद्रा का नाम है एन, इटली की मुद्रा का नाम है यूरो। लेकिन देखिए पूर्व में पहले इटली की मुद्रा थी लीरा, लेकिन अब हो गई यूरो। युगोस्लाविया की बात करते हैं तो इसका है Yugoslav, Yugoslav dinar. Question number 80 कह रहा है कि संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। फुटबॉल ही हमारा क्या है, भारत का राष्ट्रीय खेल है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है, अब देखिए यहाँ से मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन है, जो जो क्वेश्चन है वो मैं थोड़ा बहुत बता देता हूँ, अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आया या फिर लगे कि नहीं समझ में आ रहा तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है कि three by four, five by six इसको सॉल्व करना है। देखिए तो थ्री बाई फोर को हम क्या लिख सकते हैं, one minus one by four लिख सकते हैं। फिर फाइव बाई थर्टी सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई फोर माइनस में वन बाई नाइन लिख सकते हैं। फिर seven by seven one forty four को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई नाइन माइनस में वन बाई सिक्सटीन। इसी तरह से आगे करते जाइएगा तो nineteen by one hundred eighty को लिख सकते हैं ना, one by eighty one minus one by hundred. देखिए ये one by four one by four cancel हो जाएगा, ये one by nine one by nine cancel हो जाएगा, तो ये ऐसे कैंसिल होता चला जाएगा। तो लास्ट में जो बचेगा वो आपका बच जाएगा one minus one by hundred, और इसको आप सॉल्व कीजिएगा तब आ जाएगा नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि एक वन में कुछ तोता तथा कुछ बाघ हैं, यदि उनकी कुल सत्रह सौ छियालीस टांगे हैं तथा आठ सौ अंठावन सिर है तो तोतों की संख्या कितनी होगी। जनरली अगर आप तोतों की संख्या x मान लीजिएगा तो बाघ हो जाएगा कितना, 858 माइनस में x, ठीक है। अगर हम पैरों की कुल संख्या निकालेंगे तो तोता के पैर के लिए टू से मल्टीप्लाइड करना होगा, टू एक्स हो जाएगा, और प्लस और इसके पैर निकालने के लिए मुझे फोर से मल्टीप्लाइड करना होगा, फोर एट फिफ्टी एट माइनस में एक्स इज इक्वल टू आप वन सेवन फोर सिक्स लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप सॉल्व कीजिएगा तो x की वैल्यू आ जाएगी 843, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा क्या गया है कि तोतों की संख्या, तो 843 यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है कि किसी बल्लेबाज ने बारहवीं पारी में किसी बल्लेबाज ने बारहवीं पारी में तिरसठ रन बनाए, जिससे उनकी रंगों रनों की औसत में दो रनों की वृद्धि हो जाती है, तो बारहवीं पारी के बाद उसके रनों का औसत कितना होगा। देखिए मान लीजिए आप कि ग्यारहवें पारियों के बाद उसका औसत था एक्स, ग्यारह पारी जब वो खेल चुका था तब तक उसका था औसत एक्स, ठीक है। तब बारहवें पारियों के बाद क्या होगा, अगर हम बात बारहवें पारियों के करते हैं तब हो जाएगा एक्स प्लस टू, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि दो बढ़ जाता है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम ये लिख सकते हैं ना ट्वेल्व एक्स प्लस टू, और इसमें से अगर हम ग्यारह पारियों का टोटल निकाल देते हैं तो ग्यारह एक्स अगर हम माइनस कर देते हैं इज इक्वल टू तिरसठ लिख सकते हैं ना। अब अगर आप यहाँ से सॉल्व कर दीजिएगा तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वो थर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी थर्टी नाइन यहाँ से सॉल्व करने के बाद। अब उसके बाद बारहवीं पारी के औसत पूछ रहा है तो उसमें दो जोड़ दीजिएगा तो थर्टी नाइन प्लस टू कर दीजिएगा तब आ जाएगा answer forty one. Option number A जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighty four. Question number eighty four कह रहा है कि एक रेडियो का अंकित मूल्य अड़तालीस सौ है, दुकानदार इस पर दस परसेंट का बट्टा देता है, मतलब डिस्काउंट देता है, तथा आठ परसेंट लाभ भी कमाता है। तो देखिए तो इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो ऐसा कुछ आ जाएगा अड़तालीस सौ इंटू में नाइन्टी बाई हंड्रेड और इंटू में hundred by one zero eight. यहाँ से सॉल्व कीजिएगा तो चार हज़ार निकल के आ जाएगा, और बट्टा ना देने के बाद विक्रय मूल्य कितना है अड़तालीस सौ है, तो लाभ उसको कितना हो गया आठ सौ, तो लाभ परसेंटेज निकालेगा तो आठ सौ बटा में चार हज़ार इंटू में हंड्रेड, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट। क्लियर है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Question number eighty four, question number eighty four कह रहा है, हाँ क्वेश्चन नंबर 84 तो हो ही गया, तो इसको निकाल लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा 20%। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 85। Question number 85 कह रहा है कि एक कार कुछ दूरी साढ़े चार घंटे में तय करती है, यदि कार की गति 5 किलोमीटर घटा दी जाए तो वह दूरी तय करने में आधा घंटा कम लगाएगी, तो कार की धीमी गति क्या है। तो देखिए मान लीजिए कि कार की धीमी गति है एक्स किलोमीटर प्रति आवर, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो लिख सकते हैं ना nine x by two is equal to x plus five into में फोर, यहाँ से सॉल्व कर दीजिएगा तो धीमी गति एक्स की वैल्यू आ जाएगी 40 kilometre per hour. Next question है question number 86। Question number 86 कह रहा है कि सोलह हजार रुपये का 20% वार्षिक दर से 9 माह का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा जब ब्याज त्रैमासिक संयोजित हो। तो ये तो चक्रवृद्धि ब्याज के फॉर्मूले पे भी बैठा दीजिएगा कि सोलह हजार इंटू में one plus five by hundred to the power में थ्री इन माइनस में सिक्सटीन हंड्रेड, तो यहाँ से भी कर दीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा two five two two. Next question है question number eighty seven. Question number eighty seven कह रहा है कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस में यदि angle Q is equal to, देखिए ये कोई चतुर्भुज है P Q R S, clear है। अब यहाँ पे Q is equal to two P दिया हुआ है, R is equal to three P दिया हुआ है और R is equal to one fifty degree दिया हुआ है। तो आप सबसे अच्छा तरीका है P को मान लीजिए आप x डिग्री, P को अगर आप x डिग्री मानिएगा तो R को आपको मानना पड़ जाएगा थ्री एक्स डिग्री और Q को मानना पड़ जाएगा टू एक्स डिग्री। तो R दिया हुआ है वन फिफ्टी, तो यहाँ से x की वैल्यू निकल जाएगी पचास, तो x की वैल्यू जब निकल जाएगी तो p और q की भी वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। और फिर सबको जोड़ के 360 लिख दीजिएगा तो वहाँ से आपको s की वैल्यू निकल जाएगी और फिर q माइनस एस भी निकल जाएगा आपको। तो ऐसे कीजिएगा तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा forty degree. Question number 88 कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 8 सेंटीमीटर लंबी है, इस त्रिभुज के परिवृत्त तथा अंतवृत्त के बीच के क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा। देखिए तो परिवृत्त और अंतवृत्त आप कुछ ऐसा डायग्राम बना पाइएगा, ऐसा कुछ इसका डायग्राम बनेगा, सॉरी ये बाहर निकल गया, ये अंदर ही रहेगा सर्कल ऐसे, ठीक है। अब अगर आपने फार्मूला पढ़ा होगा कि परिवृत्त की त्रिज्या जो होती है वो क्या होगा, ए बी सी अपॉन में फोर और ये ट्रायंगल, ठीक है। अब ये जो ट्रायंगल का क्षेत्रफल होगा, अब ट्रायंगल का यहाँ इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया हुआ है तो आप निकाल सकते हैं under root three by four A square से आप इसका फार्मूला से इसका एरिया निकाल लीजिएगा। और फिर अंतवृत्त की त्रिज्या कितनी होती है, R is equal to triangle का एरिया अपॉन में एस, तो वहां से आप निकाल लीजिएगा। और फिर अभीष्ट क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा pi capital R square minus small R square, तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा फिफ्टी टू बाई सेवन वर्ग किलोमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है कि पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण होता है, ठीक है। तो अंश अभीष्ट कोण का आप एक फॉर्मूला पढ़े होंगे निकालने के लिए, उस फॉर्मूले पर सीधे बैठा दीजिए तो five into sixty minus fifteen into eleven by two होगा, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आ जाएगा sixty seven point five degree.
क्वेश्चन नंबर नाइन्टी कह रहा है एक्स और वाई दिया हुआ है, यदि four x plus three y, देखिए यहाँ पे दो इक्वेशन आपको दिया हुआ है, दोनों इक्वेशन में पहले आप क्या कीजिए कि दोनों इक्वेशन में यहाँ फोर है यहाँ थ्री है ना, यहाँ आप क्या कर दीजिए कि पहले इक्वेशन में चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए और दूसरे इक्वेशन में तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। फिर दोनों को क्या कीजिए, जोड़ दीजिए और फिर उसके बाद x और y की वैल्यू आपको खुद ब खुद निकल जाएगी। x बराबर आ जाएगा वन बाई फाइव और y बराबर आ जाएगा माइनस टू। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ninety one. Question number ninety one कह रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। देखिए यहाँ हो क्या रहा है, थ्री में टू प्लस कीजिएगा तो फाइव आएगा, फिर फाइव में थ्री प्लस, फिर एट में फोर प्लस, फिर फाइव प्लस और फिर आपको सिक्स प्लस करना होगा। तो सेवनटीन में जब आप सिक्स प्लस कीजिएगा तब आ जाएगा ट्वेंटी थ्री और फिर ट्वेंटी थ्री में सेवन प्लस कीजिएगा तब आ जाएगा थर्टी। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ninety two. Question number ninety two कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष का कैलेंडर वर्ष उन्नीस सौ नब्बे के कैलेंडर जैसा होगा, ठीक है। उन्नीस सौ नब्बे की अगर कैलेंडर की बात करते हैं तो उन्नीस सौ नब्बे में शेष दिनों की संख्या कितनी होगी, एक होगा। उन्नीस सौ इक्यानवे की अगर बात करते हैं तो फिर से एक, उन्नीस सौ बानवे में दो, ऐसे कर करके सात आपको अभीष्ट संख्या मतलब अभीष्ट वर्ष की संख्या निकाल लेना होगा। सात आप जोड़िएगा और फिर आंसर आ जाएगा one nine nine six. Option number B जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ninety three. Question number ninety three कह रहा है कि निम्न पासा में से संख्या चार के विपरीत स्थान पर, देखिए दोनों में कॉमन कौन है, दोनों में अगर कॉमन जो भी है उसको लिख लीजिए, चार कॉमन है तो चार से आप एंटी क्लॉक बाय, चार से क्लॉक वाइज डायरेक्शन में लिखना स्टार्ट कीजिए तो चार छः दो हो जाएगा इसका, और इसका अगर आप लिखिएगा तो चार तीन एक हो जाएगा। अब जिसका विपरीत पूछ रहा है उसका विपरीत बता दीजिए, ठीक है। तो चार के विपरीत स्थान पर कौन सा अंक आएगा, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फाइव आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि देखिए छः के उल्टा तीन है और दो के उल्टा वन है, ठीक है, तो छः के उल्टा तीन और दो वन नहीं होगा तो इसके विपरीत स्थान पे फाइव ही आएगा। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो 48 है, 34 और 58 है। देखिए अगर हम ऐसे इसको लिखते हैं 34, 48 और 58, ठीक है, तो 34 से अगर 58 की बात करते हैं तो ये 24 प्लस होगा, तो फिर इसमें भी 24 प्लस कर दीजिए तो ये 72 आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है कि स्तनपायु मनुष्य और छिपकली का सही संबंध भेन आरेख बनाइएगा, तो ये ए वाला बन जाएगा, तो यहाँ मनुष्य मनुष्य हो जाएगा अंदर और उसी के स्तनधारी के अंदर मनुष्य हो जाएगा और छिपकली जो होगा वो बाहर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है कि निम्न आकृति में से कौन सा विकल्प पूरा करेगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है।
97 कह रहा है कि एक व्यक्ति नदी की तरफ पीठ करके खड़ा है, यदि कोई व्यक्ति उसके बाएं से दाएं पानी में तैरते हुए जाता है, ठीक है, तो अगर मान लीजिए सपोज कर लीजिए कि यहाँ व्यक्ति है और एक बाएं से दाएं इसके जा रहा है आदमी, तो ये उसका मुख है और ये इसका पीठ है, और पश्चिम से नदी का प्रवाह है जो पूर्व की ओर है, तो उसका जो मुंह होगा वो उत्तर दिशा में होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि सीमा तथा रीना सैम की पत्नियां हैं, रीता रीना की सौतेली बेटी है, तो सीमा रीता से किस प्रकार संबंधित है? तो इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। वेन मतलब ब्लड रिलेशन में सॉल्व करने के लिए पिछले वाले में बताया ही हूँ। तो जो सीमा होगी वो रीता की माँ होगी, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है त्रिभुज काउंट करना, इसमें आप त्रिभुज काउंट कर लीजिएगा, 12 त्रिभुज आएगा त्रिभुज काउंट कर लेने के बाद। क्वेश्चन नंबर 100 कह रहा है कि एक कक्षा में राम का स्थान ऊपर से सातवां है और नीचे से अट्ठाईसवां है, तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं? देखिए अगर किसी एक ही आदमी का रैंक ऊपर से भी और नीचे से भी दिया हुआ रहेगा तो टोटल निकालना हुआ रहेगा। अगर सपोज कर लीजिए आपको टोटल निकालना है तो कुछ नहीं करना होगा, पोजीशन फ्रॉम लेफ्ट एंड और पोजीशन फ्रॉम राइट एंड दोनों को जोड़ के और वन माइनस कर दीजिएगा, ठीक है। तो सात प्लस अट्ठाईस को जोड़ के एक घटा दीजिए तो चौंतीस आ जाएगा इसका सही आंसर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोग कितना मार्क्स स्कोर कर पा रहे हैं ये भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching.